हाई एवरिवन कैसे हैं आप लोग ये देखिए ये की रिंग मैंने बनाई है जिसमें चेरी और ये पत्तियां इसके अंदर करोशिय से हमने डिजाइन किया है और ये डिजाइन भी मुझे मेरे सब्सक्राइबर है पल्लवी मैं तो उन्होंने ही भेजा था और काफी रिक्व तो जो मैंने लीफ बनाई है तो ये मैंने ऐसी इसी कलर से बना दी है तो आप इनको हरे दागे से बनाएं और चेरी आप अलग अलग तरीके से बना सकते हो जितनी आप चाहें उतना इसको डेफरोट कर सकते हो जो इससे पहले मैंने आपको लीफ बना कर दिखाई हैं दिन एक नया वीडियो लेकर आती हूं जिसमें मेरे सलाई और करोशी के ही डिजाइन होते हैं और जैसे आप लोग रिक्वेस्ट करते हो कि मैम आप अभी एक मैम ने बोला है कि आप स्टॉल या सॉल बना कर दिखाएं तो उसके अंदर बहुत जादा मेहनत भी है और फिर टा आप इसे कमेंट में पूछ सकते हो मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी और पल्लवी मैम को भी मैं एक बात बोलना चाहती हूं कि मैम आप बहुत धिहान से अगर आप थोड़ा सा भी वीडियो को इसकीप करेंगे तो वहीं पर आप डिजाइन को नहीं समझ पाएंगे तो पह ये देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है और आप मुझे इंस्टाग्रां पर भी फॉफॉलो कर सकते हो जो स्ट्राइटर के उपर से स्टिकर लगे हैं वो स्टिकर मैंने उनको बताने हैं तो मैं आप ये बात मुझे क्लियर कर दें कि मैंने उसमें से कौन सा डिजाइन आपको बताना है तो आएए देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है यह देखिए इस जिजयन को बनाने के लिए हमने सबसे पहले यहां मैजिक रिंग बनाना है, तो मैजिक रिंग हम बनाते हैं, यह देखिए यहां पर हमने एक चैन बनाई और इसके अंदर हम मैजिक रिंग बनाएंगे तो यह हमने एक बार बनाया इसके अंदर हमने 8 मैजिक रिंग बनाना है आठ चैन बनानी है सौरी एक मैजिक रिंग के अंदर आठ चैन हम बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह देखिए आठ मैजिक रिंग हमने इसमें बनाया है अब हम इसको बंद कर देखते हैं यहां पर हम इसको क्रोशी के निकालेंगे और यह देखिए इसके अंदर हमने इसको बंद कर देना है इस चैन के अंदर हम इसको डालेंगे और इसको हमने स्लिप नोट से बंद कर देना है यहाँ पर हमने इसको निकाला, यह देखे, अब हम इसमें दूसरा राउंड जो बनाएंगे, तो दूसरे राउंड के अंदर हमने, आठ आठ हमने सिंगल करोशिया बनाया है, आठ का डबल हमने इसमें करना है, 16 हो जाएगा हर एक चैन के अंदर दो दो बार हमने सिंगल करोश्या बनाना है तो एक चैन के अंदर दो बार हम बनाएंगे यह देखिए तो यह हमारा बन गया है यहाँ पर तीन तीन चाथ पाथ छे साथ आठ नौ दस जारा बारा तेहरा जौदा पंदरा सोला यह सोला हमने इसमें सिंगल करोश्या बना लिया है अब हम इस चैन के अंदर करोश्या डालेंगे और इसको हमने यहाँ पर सिलिप नोट से बंद करना है आप चाहें तो आप यहाँ पर मारकर भी लगा सकते हो फिर हम यहाँ चैन बनाएंगे और इसी चैन के अंदर हमने एक बार और करोश्या डालना है तो यह हमारा यहाँ पर एक बना है एक इसके अंदर हम दो बार बनाएंगे यह देखिए एक चैन के अंदर एक बार और एक चैन के अंदर दो बार ऐसे करके हमने ये राउंड कम्प्लीट करना है और हमारा इस राउंड में 24 सिंगल करोशिया हमने बनाना है ये देखिए एक में एक बार बनाएंगे और एक के अंदर दो बार बनाएंगे इसको हम complete कर लेते हैं अब हमने इसको बंद करना है तो बंद आप जहां पर इसको close करेंगे तो वहां पर आपने जिहान देना है यहां पर च्एन जो बनाई हुआए ए aspects इस चैन के अंदर करोशिया डाल कर चैन बनाएंगे जहां से हमने लिए अदर करोशिया बनाना है हमारे यहां पर 24 बन चुके हैं आप हमने यह राउंड हमारी चार हो गए हैं एक, दो, तीन यहां से देखें एक, दो, तीन और यह चौथा राउंड हम लेकर आ रहे हैं तो चार राउंड हमने करना है अब इसमें हमने कोई भी चैन नहीं बढ़ानी है हर एक चैन के अंदर एक अब बार डालते हुए हम इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे ऐसे करके हमने इसको बनाना है 24 की 24 चैन हमने बनानी है यह देखें आप इसको यहां तक यह 24 बन गया है अब यह देखें यह वाली चैन छोड़ी है और यह हमने एक चैन जो बनाई थे एक्स्ट्रा वो चैन है तो यह दोनों हमने यहां छोड़ देनी है जहां से हमने इसको श और इसी चैन के अंदर जहां से हमने इसको बंद किया है इसके अंदर डालकर हमने सिंगल करशिया बनाना है तो अब हम यह round complete हमने एक कर रहे हैं 8 round हम यह बनाएंगे यहां से 1,2,3,4,5 ऐसे करके हमने 8 राउंड बनाने हैं तो यह 8 राउंड मैं बना लेती हूं फिर मैं आपको दिखाती हूं कि हमने आगे वाला डिजाइन कैसे बनाना है तो यह देखिए हर एक चैन के अंदर 24 हमारे पास चैन है और 24 की 24 चैन हमने 8 राउंड में कम्प्लीट करना है देखिए यहां तक हमारे यह 8 राउंड बन गए है आप इनको यहां से गिन सकते हो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ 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 राउंड यह कम्प्लीट हो गया है अब हम यहां पर इसको डालना है और स्लिप नोट से हम इसको यहां पर जयंट करेंगे फिर एक चैन बनाएंगे एक चैन बनाने के बाद इसी के अंदर हमने एक सिंगल करोश्या बनाना है तो यहां पर हमारा एक सिंगल करोश्या बनाना है अब आप देखिए एक हमने यह फिर अगली चैन हमारी है तो इसमें से हमने एक side वन साइड ये आगे से ये उठाना है फिर इसको उठाएंगे इसको एसे करके हमने यहां पर decrease करने है तो एक बार इसको करना है और एक बार हमने यहांपर single crochet बनाना है फिर ये देखिए ऐसे करके हमने इसको decrease किया फिर हम एक single crochet बनाया फिर यहां से दो chain हमने ऐसे करके लेनी है एक chain ये लेनी है और एक chain ये वाली लेनी है ऐसे करके इसको घटा दिया फिर हम यहां पर एक chain बनाएंगे single crochet लोग करना है यहां पर यह देखे यहां लाश्ट में हमने यह दूपन हमारे पास बचे हैं इन दौनों को पार दूपनेडिकृस करना है अब यहां यह झोड़ेना है इसके साथ हम इसको slip knot से में यहां बंद कर देना है तो अब आप देखिए इसको बिल्कुल यह round में बना है कहीं परधीस में देखिए अब हम इसके अंदर आपके पास में cotton है तो आप cotton fiber नहीं तो उनके छोटे cut piece भी आप इसके अंदर ऐसे करके डाल सकते हो अगर आपको कुछ नहीं मिला है डा इसके अंदर डाल देखते हैं आप थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर डालेंगे तो यह एकदम इसके अंदर आ जालेगा यह देखिए इसके अंदर हमने fiber डाल दिया है अब हम यहां पर इसमें से हमने एकक चैन लेनी है और हर एक चैन को हमने decrease करना है ऐसे करके हम इसमें लेते हुए जाएंगे और इसको यहां पर कर दिया फिर यह अगले वाला हमने दो लेनी है और दो का एक बनाना है फिर दोनों को हमने ऐसे करके निकाल देना है फिर यह देखिए यहां पर यह वाला उठाया इसको उठाना यहां नज़्दीक से मैं आपको दिखाती हूँ और दोनों को एक निकाला फिर इसका दोनों का एक बनाया देखिए फिर यह वाली चैन उठानी है इसके बाद इसको उठाएंगे और दो को एक करेंगे अब फिर इन दो को एक कर देना है ऐसे करके यह राउंड हमने कम्प्रिट करना है आप हर एक चैन के अंदर करोश्या डालते हुए इसको हम घटाते हुए जाएंगे यहाँ पर लास्ट में दो बचे हैं इस दो को भी हमने बिल्कुल बंद कर देना है देखिए इसको हमने ऐसे चैन बनानी है और यह दागा हमने यहाँ से कट कर देना है देखिए आपने जितना भी इसको बनाना है जितना दो यह तीन तो आप इनको बनाकर कम्प्लिट कर लें यह चैरी हमने बनाई है आप इसको जिस कलर में भी चाहें उस कलर में आप इसको बना सकते ह बचा हुआ दागा है तो इसको हम यहां से करके बचा डालेंगे और इस धागे को हमने यहां से और दागा के अन्दर लाके इस निकालेंगे आप इसको आपका फाइबर है नहीं निकलना चाहिए अब बाकी धागा हम अंदर से ऐसे करके हम निकाल देना है भचे हुए धागे को यहां से कट कर देते हैं अब यहां पर देखिए हमने इसको जयंट करना है तो ऐसे करके हम धागे का डबल करेंगे इसको देखिए दो हमने किया है खोफ अच्छे से लंबा मैंने इसको दिया है धागा यहां से हम इसको पकड़ेंगे और इसके अंदर हम यहां जेखें उपर से साइड से मैं इसको इसके अंदर याल करें है एसे करके हम इसके अंदर डालने हैं तो यहां पर मैं इसकी चैन ऐसे करके मैंने इसमें चैन बनाई है एक, दो, टी, चार्ट, पांच, छे, साथ, आख, नो, दस, ज्यारा, बारा, तेहरा, प्रोदा, जितना आप ने इसको इसकी लंबाई रखनी है तो उतना इसको आप बना सकते हो मैंने यहां पर 26 चैन्षे में बनाई है क्योंकि इसको हमने दूसरा वाला है हमारा इसके अंधर ज्यांट करना है आप देख्यों, इसको मैं यहां पर ज्यांट कर देते हुए इसको हमने यहाँ पर slip knot से जैंट करना है इसको हमने यहाँ पर adjust कर देना है यहाँ में धागा निकाल के और यह देखिए ऐसे करके हमने इसको दोनों को यहाँ पर मैं इसको निकाल लेटी है बचा हुआ धागा हम यहाँ काड़ेंगी बाकि इसके इंदर डाल कर देंगे अभी यमारे पास में एक और बचा है, उसको भी जोन्ट कर लेती हैं. यहाँ पर हमने इसको छोटा बढ़ा करके जोन्ट करना है, यह देखिए आप Grüsy Ichi को भी हम एसे करेंगे यहाँ पर। एक छोटा हो जाएगा थोड़ा बड़ा हो जाएगा यह वारा मैंने और बड़ा किया है और इस चैन के अंदर से मैं क्रोशे डालूगी और यह लूप हमने यहां से इधर ले लेना है इस लूप को हम यहां से इधर लाएंगे यह आ गया है आप देखें और इसको थोड़ा करके यहां पर इस तरह से हम एसको कर जोड़ा है आप यहां पर जो छला होता है रिंग होता है उसके अंदर डालने के लिए हमने यहां पर बनाना है तो एक दो तीन आप इसको सिंगल में भी बना सकते हो सिंगल धागे से भी आप इसको बना सकते हो और अगर आप में डबल में बनाना है तो आप इसको डबल में भी बना सकते हो तो ये मैंने यहां पर बना लिया है और इसको मैं यहां डाल का और यहीं पर मैं इसको जाइंट कर देती है, तो यह हमारा जो छला होता है, की रिंका तो उसके अंदर हमने इसको डालना है, और इसके साती साथ इसमें लीफ आपने लगानी है, तो आप वो भी लगा सकते हो, मैंने इससे पहले जो लीफ आपको दिखाई थी, तो वो लीफ पिर आप इसके अंदर लगा सकते हो लीफ बनाने के लिए हमने यहां पर 9 चैन बनानी है देखिए एक दो तीन चार पाँच छैसाथ आठ नौ आप चाहें तो आप बड़ी भी बना सकते हो लेकिन मैंने इतनी ही बड़ी इसमें बनानी है नौ चैन हमने बनाई है एक चैन छोड़कर इसके अंदर हमने एक सिंगल करोश्या बनाना है फिर अगली वाली चैन के अंदर हम डबल करोश्या बनाएंगे एक एक डबल करोश्या हमने और बनाना है यहां पर दो दो डबल करोश्या बनाया फिर तीन बार धागा लपेतेंग यह देखिए, एक, फिर दूसरा ट्रिपल करोश्य बनाएंगे, एक, दो, दो ट्रिपल करोश्य हमने बनाया है, फिर हम यहाँ दो डबल करोश्य बनाएंगे, एक, एक डबल करोश्य और बनाएंगे, दो, दो डबल करोश्य बनाया, फिर यहाँ पर हम एक सिंगल करोश्य बनाएंगे, यह देखिए, सिंगल करोश्य बनाया, और लास्ट वाली में हम एक स्लिप नॉट से इसको बंद करेंगे, अब हम इसको धागे को इस साइड लेकर आ एक दबल करोश्या और बनाएंगे बचा हुआ धागा है तो इसको हमने यहीं पर एड़ेस्ट कर देना है ऐसे करके हम इसको एड़ेस्ट कर देते हैं फिर हमने यहां पर टीन ट्रिपल करोश्या बनाना है ऐसे करके और हर एक चैन के नंदर एक अगबार डालते ही हम इसको बनाएंगे तो एक और एक बनाएंगे दो तीन हमने यहां पर टीपल करोश्या बनाया फिर एक हम यहां पर डबल करोश्या बनाएंगे यह देखिए और एक डबल करोश्या हमने और बनाना है दो डबल करोश्या हो गया और लाश्ट में हमने एक सिंगल करोश्या बनाना है यह देखिए सिंगल करोश्या बनाया और यहां पर लाकर हमने इसको दोनों को ऐसी जोइंट कर देना है यह हमारी एक रीफ बन गई है यहां पर हमने यह दागा छोड़ दिया था आप देखिए इसको हमने जैंट करना है इस दागी को यह दोनों दागे अपने पकड़ने हैं आप ध्यान दे और यह दागा हमने यहां से लपेट कर ऐसे और इस साइट लेकर आएंगे और इसके अं पर आ जाते हैं यहां से मजबूत हैं पना हमारा इसा सब्सक्राइब दागी ने देखेटको काटकर और इस धागे को यहां पर एड्जेर्ट कर देंगे यह लीफ हमने बनाई है इसमें हम पांच जैन बनागे यहां पर पांच यह अच्छ है आप जतनी लंबाई रख सकते हो तो मैंने इसको इतना शी कर देते ह। कि आप लिफ पि जितना बनाना चाहे उतनी यी नदर बना कर लगा सकते। जैसे इसको जयन्ट करना है तो इसके लिए sistem थोड़ा इसको इतना इस को dua ऑफ का मुझाई सब्विशिए और इसके अंदर से यहां से करुश्य डालकर हम इसको यहां, इस को यहां इस लुप को तीन चैन हम यहाँ पर तीन या चार चैन हम बना लेते हैं और एक लीफ हमारे पास में और बनी है यह देखिए तो यह इसका फ्रंट है और यह इसकी बैक साइड है तो यहाँ से मैं इसको इसके अंदर से जोइंट कर देखते हैं देखिए बहुत सुन्दर ये बना है आप इसको मेरे पास में हरा धागा नहीं था तो आप इसमें जो पत्तियां हमने बनाई है तो आप इनको हरे धागे से बनाएंगे तो ये और सुन्दर लगेगा आप इसमें कलर फुल इसमें चैरी बनाकर और पत्तियां आप हरी बनाए तो बहुत ही अच्छा लगेगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ अब तक लिए बाई थैंक यू